मुगल शासक Aurangzeb के द्वारा सन सोलह ईस्वी में जजिया कर लगाए जाने के बाद मराठा शासक शिवाजी महाराज ने Aurangzeb को एक पत्र लिखा था और उस पत्र के कुछ अंशों को पढ़कर हमको यह जानकारी मिलती है कि किस प्रकार से Aurangzeb को शिवाजी महाराज के विरुद्ध अभियान चलाने में बहुत आर्थिक नुकसान हो रहा था। इसके अतिरिक्त Aurangzeb के द्वारा यह जो जजिया कर लगाया गया था, इसी के संबंध में प्रसिद्ध इतिहासकार सर जदुनाथ सरकार अपनी किताब है short history of Aurangzeb page number 125 पर लिखते हैं कि उस समय के जो यात्री थे, इटली के यात्री मनुची, जिन्होंने शाहजहां और Aurangzeb के समय दरबार में कार्य किया था, मुगल दरबार में, तो जदुनाथ सरकार निकोलो मनुची को कोट करते हुए लिखते हैं कि मनुची ने नोटिस किया कि जो हिंदू जजिया कर चुका पाने में असमर्थ थे, उन्होंने इस अपमान से बचने के लिए मुस्लिम धर्म को ज्वाइन कर लिया, यानी वो कन्वर्ट होते चले गए। इसके अतिरिक्त हम इस वीडियो में यह भी बात करने वाले हैं कि Aurangzeb ने अपनी धार्मिक नीति के तहत जजिया कर लगाए जाने के बाद जब हिंदू इस जजिया कर के विरोध में इसको हटाए जाने के लिए प्रार्थना कर रहे थे तो किस प्रकार से Aurangzeb के द्वारा उन पर हाथी चलवा दिए गए थे और Aurangzeb ने अपनी धार्मिक नीति के तहत अपनी कट्टरता का परिचय देते हुए कौन-कौन से मंदिरों को गिराया। जो धार्मिक उदारता पहले के मुगल शासकों में देखने को मिली थी, जैसे अकबर या जहांगीर या शाहजहां, उस प्रकार की उदारता Aurangzeb के शासनकाल में देखने को नहीं मिली। इस संपूर्ण विषय पर हम बात करने वाले हैं। मैं raman bhardwaj, आइए शुरू करते हैं। खैर, ये तो हम जानते हैं कि Aurangzeb का शासनकाल सन सोलह सौ अट्ठावन से और सत्रह सौ सात ईस्वी तक का रहा और अपने शासनकाल के दौरान Aurangzeb के द्वारा सन सोलह सौ उनहत्तर मतलब 1669 और सोलह सौ उनासी 1679 में दो अलग-अलग आदेश निकाले गए थे। 1669 के आदेश के द्वारा मंदिरों और मूर्तियों को तोड़ा गया और इस्लाम धर्म के अतिरिक्त जो दूसरी धार्मिक गतिविधियां थी उनको सीमित या प्रतिबंधित किया गया। इसके अतिरिक्त 1679 के आदेश के द्वारा Aurangzeb के द्वारा फिर से जजिया कर को लगा दिया गया। जजिया कर जो गैर इस्लामिक व्यक्तियों से लिया जाता था, हिंदुओं से, सिखों से, जैनियों से, तो इस जजिया कर को वापस लगा दिया गया। वही जजिया कर जिसको Aurangzeb के परदादा मुगल शासक अकबर के द्वारा सन पंद्रह सौ चौसठ ईस्वी में समाप्त कर दिया गया था। तो जिस प्रकार से अकबर ने इस जजिया कर को समाप्त करके अपनी धार्मिक उदारता का परिचय दिया था, Aurangzeb ने इस जजिया कर को वापस से लागू करके अपनी धार्मिक कट्टरता का परिचय दिया। तो खैर, Aurangzeb ने न केवल अपने शासनकाल के दौरान इस प्रकार की कट्टरता का परिचय दिया, बल्कि अपने शासनकाल से पहले भी अपनी सूबेदारी के दौरान भी इस प्रकार की कट्टरता का परिचय दिया था। हम सोर्सेज के साथ बात करते हैं। एक किताब है a short history of Aurangzeb, sir Jadunath Sarkar के द्वारा लिखी गई है। इसमें पेज नंबर 123 पर सर जदुनाथ सरकार हमको यह बताते हैं कि सन 1644 ईस्वी में गुजरात की सूबेदारी के दौरान Aurangzeb ने, Aurangzeb को सन सोलह सौ चौवालीस पैंतालीस के दौरान गुजरात का सूबेदार बनाया गया था मुगल शासक शाहजहां के द्वारा, और थोड़े समय के लिए ही वहां Aurangzeb को गुजरात का सूबेदार बनाया गया था। बाद में फिर Aurangzeb के जो भाई थे मुराद को गुजरात की सूबेदारी दी गई थी। खैर वापस विषय पर आइए कि Aurangzeb ने, सर जदुनाथ सरकार कहते हैं कि Aurangzeb के द्वारा सन 1644 ईस्वी में गुजरात की सूबेदारी के दौरान वहां बहुत सारे मंदिरों को गिराया गया और इन्हीं गिराए गए मंदिरों में से एक मंदिर का भी उल्लेख है। वो मंदिर है अहमदाबाद का चिंतामणि या चिंतामणि मंदिर। सर जदुनाथ सरकार लिखते हैं कि इस मंदिर में पहले गाय को काटा गया। अब गाय को क्यों काटा गया होगा? मंदिर की पवित्रता को भंग करने के लिए। तो गाय को काटा गया, उसके बाद इस मंदिर के स्थान पर वहां पर एक मस्जिद का निर्माण करवा दिया गया। अब इसी घटना के संबंध में जानने को लेकर मन में और जिज्ञासा और ज्यादा उत्सुकता थी, तो मैंने और ज्यादा सोर्सेज को खंगाला, क्योंकि जितने ज्यादा सोर्सेज पढ़ेंगे उतनी ही विषय की प्रमाणिकता बनी रहती है। तो एक किताब उदयपुर राज्य का इतिहास पार्ट सेकंड गौरीशंकर हीराचंद ओझा के द्वारा लिखी गई, इसमें पेज नंबर 467 पर भी हमको ये जानकारी मिलती है कि Aurangzeb के द्वारा अहमदाबाद के उस चिंतामणि या चिंतामणि मंदिर को गिरा दिया गया था। इस मंदिर का पूरा नाम था चिंतामणि पार्श्वनाथ मंदिर। वर्तमान में वो मंदिर वहां पर है, उसको गिरा दिया गया था लेकिन बाद में उसको बनवा दिया गया। हालांकि मैं अभी सोर्सेज की ओर बात करूंगा। जब हम एक सोर्स और देखते हैं Bombay gazetteer part one page number 280, तो उसमें हमको जानकारी मिलती है कि उस समय के मुगल शासक शाहजहां ने Aurangzeb के इस कृत्य को अनुचित ठहराया और बाद में वहां मंदिर के निर्माण की फिर से आज्ञा दे दी थी। तो मतलब मुगल शासक शाहजहां में धार्मिक उदारता थी, लेकिन Aurangzeb में उसके विपरीत धार्मिक कट्टरता थी। मैंने इसी विषय के संबंध में नेट पर भी जब सर्च किया तो मुझे एक ऐसे व्यक्ति का नाम मिला जिसने उस समय में उस क्षेत्र की यात्रा की थी। फ्रांस के एक यात्री थे जिनका नाम था थेवनोट, और थेवनोट के द्वारा जनवरी 1666 ईस्वी में, मतलब जब यह घटना हुई थी उसके 20-21 साल बाद, सूरत और अहमदाबाद की यात्रा की गई थी और थेवनोट के द्वारा भी इस प्रकार की घटना के संबंध में लिखा है। आप चाहो तो नेट पर जाकर सर्च कर सकते हो इस नाम से। खैर वापस विषय को थोड़ा और आगे बढ़ाते हैं। सर जदुनाथ सरकार Aurangzeb के शासनकाल के दौरान की गतिविधियों के संबंध में ये लिखते हैं कि Aurangzeb के द्वारा अपने शासनकाल के आरंभिक वर्षों में उड़ीसा प्रांत के कटक से और मिदनापुर तक के जो क्षेत्र थे, मिदनापुर वर्तमान में पश्चिम बंगाल में आता है, तो कटक से और मिदनापुर तक के जो क्षेत्र थे वहां पर सब डिवीजन स्तर पर और गांव के स्तर पर भी अधिकारियों की, कर्मचारियों की नियुक्ति की गई और उनका दायित्व यह था कि इस क्षेत्र के मंदिरों को तोड़ दिया जाए। आदेश ये दिया गया कि जो 10 से 12 साल या 10 से 15 साल पुराने जो मंदिर हैं उनको गिरवा दिया जाए और पुराने जो मंदिर हैं उनको गिराने की बजाय उनका मरम्मत कार्य किसी भी प्रकार से नहीं होना चाहिए।
अब एक सोर्स को जब हम और देखते हैं तो हमको कुछ और जानकारी मिलती है कि औरंग जब यह विवाद बढ़ा तो विवाद बढ़ने के बाद Aurangzeb के द्वारा पुराने नए मंदिरों के साथ साथ पुराने मंदिरों के तोड़ने का भी आदेश जारी कर दिया गया था। खैर, एक मंदिर की ओर चर्चा करते हैं और उसके संबंध में सर जदुनाथ सरकार ये लिखते हैं कि सन 1666 ईस्वी में Aurangzeb के द्वारा मथुरा के केशव राय या केशव देव मंदिर की एक रेलिंग को हटवा दिया गया था। दरअसल मथुरा में आप जाएंगे तो मथुरा में एक मंदिर है केशव राय या केशव देव का मंदिर। वहीं मंदिर के बगल में आपको एक मस्जिद भी दिखेगी, पीछे इमेज है, मंदिर और मस्जिद दोनों साथ साथ हैं। हिंदू धार्मिक आस्था यह है कि ये जो मस्जिद यहां पर बनी हुई है, यहां पर भगवान श्री कृष्ण का जन्म हुआ था। तो इसी के संबंध में इतिहासकार सर जदुनाथ सरकार ये लिखते हैं कि यहां ये जो मंदिर था, इस मंदिर पर 1666 ईस्वी में जो रेलिंग लगी हुई थी पत्थरों की, जिसको दारा शिकोह के द्वारा दान किया गया था, उस रेलिंग को Aurangzeb के द्वारा हटवाया गया 1666 में और 1670 ईस्वी में इस मंदिर को तुड़वा दिया गया और इस क्षेत्र का नाम इस्लामाबाद कर दिया गया था। इसके अतिरिक्त और कुछ जानकारी हमको मिलती है कि Aurangzeb के द्वारा बाकायदा यहां पर अधिकारियों की नियुक्ति की गई थी। एक मुख्य अधिकारी नियुक्त किया गया था फौजदार के पदनाम से, वो व्यक्ति था अब्दुल नबी। हालांकि अब्दुल नबी होगा, टाइप की मिस्टेक की वजह से उसमें अब्दुल नबी टाइप हुआ होगा। तो अब्दुल नबी नामक एक फौजदार नियुक्त किया गया था मथुरा में। और इसके अतिरिक्त मुतासिब जो कर्मचारी या अधिकारी हुआ करते थे, उनका यह दायित्व था कि जो गैर इस्लामिक धार्मिक गतिविधियां हैं या गैर इस्लामिक धार्मिक जो केंद्र हैं उनको गिराया जाए और उनको नष्ट किया जाए। दरअसल ये मुतासिब जो हैं ये बाजार के सुपरवाइजर हुआ करते थे, मार्केट जो होता था उनका निरीक्षण किया करते थे। तो इन्हीं लोगों को यह दायित्व दिया गया था कि दूसरे जो धर्म हैं, हिंदू धर्म हो गए, जैनी धर्म हो गए, सिख हो गए, उनकी धार्मिक गतिविधियों को प्रतिबंधित प्रतिबंधित किया जाए या उनको कुचला जाए। अब ये जो मंदिर है केशव राय या केशव देव का मंदिर, इसी के संबंध में मैं नेट पर भी थोड़ा और सर्च कर रहा था तो मुझे द हिंदू का एक आर्टिकल मिला और उसमें जानकारी यह थी कि अभी पिछले वर्ष 2020 में, सितंबर अक्टूबर 2020 में एक याचिका दायर की गई है मथुरा कोर्ट में और कोर्ट के द्वारा एक याचिका को एक्सेप्ट कर लिया गया। इस बात पर अब सुनवाई होगी कि ये जो स्थान है क्या वास्तव में यहाँ भगवान श्री कृष्ण का जन्म हुआ था और इस स्थान को तोड़कर मस्जिद बनाई गई थी या नहीं बनाई गई थी। खैर ये तो न्यायालय में अभी आने वाला अभी ये विषय है और न्यायालय में इस पर विचार होगा, इसलिए ज्यादा इस पर और कोई टिप्पणी नहीं की जाएगी। थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। सर जदुनाथ सरकार और बताते हैं कि Aurangzeb के द्वारा और भी बहुत सारे मंदिरों को तोड़ा गया। एक तो है सोमनाथ मंदिर जो गुजरात में है, और वैसे भी सोमनाथ मंदिर तो ऐसा है जिसने बहुत सारे आक्रमणकारियों को झेला है, कई बार टूटा, कई बार बना, फिर टूटा, फिर बना। तो एक तो सोमनाथ का मंदिर, इसके अतिरिक्त बनारस या जिसको हम वाराणसी या जिसको हम काशी कहते हैं, वहां का विश्वनाथ मंदिर। इसके अलावा गौर करना, 1680 ईस्वी में Aurangzeb के द्वारा आमेर में भी मंदिर को तोड़ा गया था।
आमेर या जिसको आम्बेर या जिसको अंबर कहा जाता है, जहां जयपुर राजघराने की राजधानी हुआ करती थी। गौर करने वाली बात यह है कि जयपुर राजघराने का तो अच्छा संबंध हुआ करता था ना मुगलों के साथ में। जयपुर के जो शासक थे मानसिंह, अकबर के साथ में अच्छे रिलेशन थे उनके। इसके अलावा हम जानते हैं मिर्जा राजा जयसिंह ने तो जीवन भर मुगलों के लिए बहुत अभियान चलाए थे, बावजूद इसके 1680 में आमेर का वो मंदिर गिरा दिया गया था। अब नेट पर मैंने उसके संबंध में और सर्च किया, लेकिन और मुझे कोई ज्यादा जानकारी मिल नहीं पाई उसके संबंध में। खैर एक बात और मैं बताना चाहूं, ये जो मैंने एक केशव राय या केशव देव मंदिर की बात की थी, तो यहां पर मंदिर और मस्जिद दोनों आपको अगल बगल में दिखेंगे। ये जो बाद में मंदिर बनाया गया था इसको 20वीं शताब्दी में फिर से बनाया गया था। पहले जो मंदिर था वो जो ओरिजिनल था उसको तोड़ दिया गया था, लेकिन 20वीं शताब्दी में इस मंदिर को फिर से बनाया गया था। थोड़ा सा और विषय को आगे बढ़ाएं तो जब Aurangzeb के द्वारा मंदिरों को तोड़ा जा रहा था तो जैसा सर जदुनाथ सरकार अपनी सॉरी जैसा गो, गौरीशंकर हीराचंद ओझा अपनी किताब उदयपुर राज्य का इतिहास पार्ट सेकंड पेज नंबर 468 पर हमको जानकारी देते हैं कि गोवर्धन में वल्लभ संप्रदाय की जो पीठ थी, गोवर्धन वर्तमान में उत्तर प्रदेश में आता है, तो वल्लभ संप्रदाय की जो पीठ थी वहां की मूर्तियों को बचाकर लाया गया राजस्थान की ओर। एक तो थी द्वारकाधीश की मूर्ति भगवान श्री कृष्ण की, और एक थी श्रीनाथ जी की मूर्ति। इन मूर्तियों को वहां से बचाकर राजस्थान में लाया गया और मेवाड़ के जो शासक थे महाराणा राज सिंह, उन्होंने इन दोनों मूर्तियों को मेवाड़ में स्थापित करवाया था। द्वारकाधीश की मूर्ति को तो कांकरोली में स्थापित कराया, कांकरोली जो वर्तमान में राजस्थान के राजसमंद जिले में आता है, और श्रीनाथ जी की मूर्ति को नाथ द्वारा में स्थापित करवाया। हो सकता है नाथ द्वारा या श्रीनाथ जी के बारे में आपने जरूर सुना होगा, बहुत प्रसिद्ध मंदिर है। तो नाथ द्वारा में श्रीनाथ जी की मूर्ति को स्थापित कराया था। इसी के संबंध में जब मैंने पढ़ा तो और जानकारी मिली कि जब ये मूर्तियां लाई गई थी यहां राजस्थान में तो गोसाई जी महाराज के द्वारा लाई गई, और गोसाई जी महाराज राजस्थान के अलग अलग हिस्सों में लेकर गए। कोटा भी ले गए इन मूर्तियों को, बूंदी भी लेकर गए, पुष्कर भी, किशनगढ़ भी, मारवाड़ भी लेकर गए। लेकिन जब किसी भी शासक ने सहायता नहीं की तो मेवाड़ के शासक महाराणा राज सिंह ने यह कहा कि आप इस मूर्ति को मेरे पास लेकर आइए और इस मूर्ति तक Aurangzeb के हाथ पहुंचने से पहले मेरे एक लाख राजपूतों के सिर काटने पड़ेंगे, तभी Aurangzeb अपने हाथ वहां तक पहुंचा सकता है। दरअसल यह मूर्ति गोसाई जी महाराज के द्वारा लाई गई थी, लेकिन फिर बाद में जो उनके काका थे, जो उनके चाचा थे गोसाई जी महाराज के, गोपीनाथ चंपासनी या गोपीनाथ चौपासनी, दरअसल ये जो स्थान आता है चंपासनी या चौपासनी, ये Jodhpur में आता है। तो गोपीनाथ चौपासनी जो है ये महाराणा राज सिंह के पास में वो मूर्ति लेकर आए थे। खैर ये तो बात हुई Aurangzeb के द्वारा जो मंदिरों और मूर्तियों को तोड़ने के संबंध में जो गतिविधियां चलाई गई, जो आदेश जारी किए गए उनसे संबंधित। अब एक बार बात कर लेते हैं जजिया कर के बारे में।
देखिए, जजिया कर का आदेश Aurangzeb के द्वारा सोलह सौ उनासी ईस्वी में लागू किया गया था और इसके द्वारा वापस से जजिया कर लिया जाने लगा। जजिया कर गैर इस्लामिक व्यक्तियों से लिया जाता था, मतलब अगर आप हिंदू हैं, सिख हैं, जैनी हैं, इस्लाम के अतिरिक्त जो भी आप अन्य धर्मों के लोग हैं, सबसे वो जजिया कर लिया जाता था। इन धार्मिक लोगों में कुछ को छूट दी गई थी, जैसे बच्चे अगर चौदह साल से कम के हैं, महिलाएं हैं, या फिर अगर कोई अपंग हैं तो इनको छोड़ दिया जाता था, बाकी इनसे ये जजिया कर लिया जाता था। इस जजिया कर को अपमानित कर कहा जाता था। क्यों कहा जाता था, थोड़ा समझिए। जिनसे जजिया कर वसूला जाता था उनको कहा जाता था एक तो जिम्मी, और जब कोई अधिकारी या कर्मचारी जजिया कर लेने के लिए आता था तो जिम्मी नंगे पैर वहां तक चलकर जाते थे। जिम्मी मतलब जिनसे लिया जाएगा, जो भी हिंदू हैं, जैनी हैं, सिख हैं, उनको जिम्मी कहा जाएगा। तो वो नंगे पैर जाएंगे जजिया कर देने के लिए, अधिकारी या कर्मचारी बैठा रहेगा और वो खड़े होकर जजिया कर देंगे। वो अधिकारी या कर्मचारी कहेगा ए जिम्मी जजिया दे, और उसके बाद वो जजिया दिया जाएगा। इसी के संबंध में सर जदुनाथ सरकार ने अपनी किताब वही short history of Aurangzeb page number 125 पर मनुची को कोट करते हुए लिखा है कि मनुची ने नोटिस किया कि इस जजिया कर को न चुका पाने के कारण और इसके अपमान से बचने के कारण बहुत से हिंदू जो हैं वो मुस्लिम में कन्वर्ट होने लग गए थे। अब ये जजिया कर जब लगाया गया, थोड़ी बहुत जानकारी मैं बता ही चुका आपको कि पंद्रह सौ चौसठ ईस्वी में मुगल शासक अकबर ने इस जजिया कर को समाप्त कर दिया था। अकबर को ये लगा कि इसके द्वारा अन्याय होता है और जो गैर इस्लामिक व्यक्ति हैं, हिंदू हैं, उनकी आर्थिक स्थिति बहुत खराब होती है, इसलिए अकबर ने इसको समाप्त कर दिया था। जहांगीर ने भी इस जजिया कर को नहीं लगाया, शाहजहां ने भी इस जजिया कर को नहीं लगाया, लेकिन Aurangzeb के द्वारा इस जजिया कर को लगाया गया। इस जजिया कर को लगाए जाने के दो प्रमुख कारण हमको समझ में आते हैं। एक तो मुख्य है ही Aurangzeb की धार्मिक कट्टरता, दूसरा दक्षिण में मराठा शासक शिवाजी महाराज के विरुद्ध Aurangzeb के द्वारा जो अभियान चलाए जा रहे थे और इसके अलावा बीजापुर की जो आदिल शाही थी उनके विरुद्ध भी जो अभियान चलाए थे, इसकी वजह से Aurangzeb को बहुत ज्यादा आर्थिक नुकसान भुगतना पड़ रहा था और शायद इनकी वजह से भी Aurangzeb के द्वारा यह जजिया कर लगाया गया था। यहां पर अब एक पत्र की चर्चा करनी जरूरी है जिससे थोड़ा और समझ में आएगा कि यह जजिया कर लगाए जाने का एक कारण आर्थिक भी था, धार्मिक तो था ही, आर्थिक भी था। Aurangzeb के द्वारा जजिया कर लगाए जाने के बाद Aurangzeb को एक पत्र लिखा गया था। उस पत्र के संबंध में यह कहा जाता है अलग अलग इतिहासकारों के द्वारा कि साहब वो मेवाड़ के शासक महाराणा राज सिंह ने लिखा, कुछ ये कहते हैं कि नहीं मराठा शासक शिवाजी महाराज ने लिखा, कुछ ये कहते हैं कि नहीं वो पत्र मराठा शासक संभाजी महाराज के द्वारा लिखा गया, और कुछ ये कहते हैं कि नहीं Jodhpur के शासक महाराजा जसवंत सिंह के द्वारा लिखा गया। खैर, वो पत्र किसके द्वारा लिखा गया अभी हम चर्चा करेंगे जब ये सारा कंक्लूजन बाहर आ जाएगा। पहले बात कर लेते हैं कि वो पत्र की मुख्य मुख्य हेडिंग क्या थी और वर्तमान में उस पत्र की प्रतियां कहां उपलब्ध हैं, और फिर हम बात करेंगे कि उस पत्र को किसके द्वारा लिखा गया होगा।
उस पत्र की कुछ बातें हैं कि मैं जानता हूं, मतलब जिन्होंने भी लिखा है उन्होंने क्या लिखा है कि मैं जानता हूं कि मेरे विरुद्ध जो कार्रवाई की तब्दीर की जा रही है, कार्यवाही की जा रही है, उसमें आपका बहुत बड़ा पैसा खर्च हो रहा है, आपका खजाना खाली होता जा रहा है और उस खाली होते खजाने की भरपाई के लिए ही आपके द्वारा एक कर लगाया गया है, जजिया कर जिसको कहा गया। आगे उस पत्र में यह लिखा गया है कि आपके अन्याय की वजह से बहुत सारे ऐसे क्षेत्र थे जो आपके अधीन थे, लेकिन अब आपकी अधीनता अधीनता से निकल गए और इसी प्रकार धीरे धीरे जो बचे हुए क्षेत्र हैं वो भी आपके हाथ से जाते रहेंगे। यह इस प्रकार का पत्र Aurangzeb को लिखा गया था। इस पत्र की तीन प्रतियां हमको मिलती हैं। एक तो उदयपुर राजघराने में मिलती है, इसके अलावा एक मिलती है हमको Asiatic Society of Bengal Calcutta में, और तीसरी जो इसकी प्रति मिलती है वो मिलती है London, Royal Asiatic Society London. ये तीन जगह से इसकी प्रतियां मिलती हैं। सबसे बड़ी जो इसकी कॉपी है वो लंदन में है, उससे छोटी जो कॉपी है वो कलकत्ता में है, और सबसे छोटी यानी सबसे संक्षिप्त जो इसका रूप है वो उदयपुर में हमको देखने को मिलता है। अब इस पत्र के संबंध में अलग अलग इतिहासकार क्या कहते हैं उस विषय पर मैं आता हूं। एक इतिहासकार हैं और में, उन्होंने तो यह कहा है कि यह पत्र मारवाड़ के शासक महाराजा जसवंत सिंह राठौड़ ने लिखा है, जबकि यह बात स्पष्ट है उनके द्वारा नहीं लिखा गया। मैं तर्क देता हूं, समझाता हूं आपको। Aurangzeb के द्वारा जजिया कर लगाया गया था अप्रैल सोलह सौ उनासी ईस्वी में, 1679 ईस्वी में, लेकिन इससे पहले ही 28 नवंबर 1678 ईस्वी को महाराजा जसवंत सिंह की मृत्यु हो चुकी थी। मतलब जजिया कर लगाने से पहले महाराजा जसवंत सिंह की मृत्यु हो चुकी थी, तो उनके द्वारा तो यह पत्र नहीं लिखा गया। गौरीशंकर हीराचंद ओझा ये कहते हैं कि यह पत्र मेवाड़ के शासक महाराणा राज सिंह के द्वारा लिखा गया। वो ऐसा क्यों कहते हैं? क्योंकि इस प्रकार का जो ये पत्र था इसको अनुवादित किया था डब्ल्यू बी रोज के द्वारा, एक अंग्रेज व्यक्ति थे, और उसी अनुवादित पत्र को कर्नल जेम्स टोड ने अपने सोर्सेज के अंदर इंक्लूड किया था और उनको पढ़ने के बाद गौरीशंकर हीराचंद ओझा ने भी इसके संबंध में लिखा है। लेकिन गोपीनाथ शर्मा इस संबंध में क्या कहते हैं वो ज्यादा सटीक लगता है। गोपीनाथ शर्मा के द्वारा यह कहा गया कि एक तो इस पत्र में ऐसी लाइन है कि मैं मुगल दरबार से चला आया। अब मेवाड़ के शासक महाराणा राज सिंह कभी भी मुगल दरबार में उपस्थित नहीं हुए। मराठा शासक शिवाजी महाराज मुगल दरबार में उपस्थित हुए थे और हम ये जानते हैं कि Aurangzeb के द्वारा उनको कैद कर लिया गया था आगरा में, और वहां से शिवाजी महाराज बचकर निकलकर आ गए थे और किस प्रकार से फिर उन्होंने मुगलों के विरुद्ध मोर्चा खोल दिया था, Aurangzeb की नाक में दम कर लिया था और शिवाजी महाराज के विरुद्ध जितने भी अभियान चलाए जा रहे थे मुगलों के द्वारा, उनसे उनको बहुत ज्यादा आर्थिक नुकसान भुगतना पड़ रहा था। यह हमने देखा था कि जब आमेर के शासक मिर्जा जयसिंह को शिवाजी महाराज के विरुद्ध भेजा गया था और पुरंदर की संधि हुई थी, तो उस समय भी मुगलों का बहुत सारा पैसा खर्च हुआ था। और इसके अलावा बीजापुर की जो आदिल शाही थी उनके खिलाफ लड़ने में भी पैसा पानी की तरह बहा दिया गया था और इसका कोई रिजल्ट भी नहीं निकला, क्योंकि शिवाजी महाराज आगरा से बचकर वापस चले गए थे और फिर से उन्होंने अपने सैन्य अभियान चालू कर दिए थे। तो ये जो बहुत सारा आर्थिक नुकसान भुगतना पड़ रहा था, इसकी भरपाई के लिए भी Aurangzeb के द्वारा हो सकता है यह जजिया कर लगाया गया हो। तो गोपीनाथ शर्मा ये कहते हैं कि ये जो बात लिखी गई है कि मैं मुगल दरबार से चला आया, महाराणा राज सिंह मुगल दरबार में कभी गए नहीं थे, शिवाजी महाराज गए थे, तो इसीलिए संभवतः शिवाजी महाराज के द्वारा ही यह पत्र लिखा गया होगा। इसके अतिरिक्त गोपीनाथ शर्मा यह भी कहते हैं कि इस पत्र की जो शैली है, लिखने की शैली, वो उस प्रकार की नहीं है जैसी मेवाड़ से लिखी जाती थी। यह शैली मेवाड़ से लिखे गए पत्रों की शैली से भिन्न है, अलग है, इसीलिए इस बात की ही ज्यादा संभावना है कि यह पत्र शिवाजी महाराज के द्वारा लिखा गया है। और सर जदुनाथ सरकार भी यही कहते हैं कि यह पत्र शिवाजी महाराज के द्वारा ही लिखा गया है। खैर, जजिया कर के संबंध में थोड़ी सी और बात कर लेते हैं। जब Aurangzeb के द्वारा अप्रैल सोलह सौ उनासी में यह जजिया कर का आधिकारिक आदेश जारी किया गया, तो Aurangzeb के झरोखे के बाहर बहुत सारे हिंदू एकत्रित हुए और वो प्रार्थना करने लगे कि इस जजिया कर को वापस लिया जाए, क्योंकि इससे आर्थिक नुकसान बहुत ज्यादा हो रहा था, हिंदुओं की आर्थिक स्थिति बदतर होती जा रही थी। तो Aurangzeb ने इस ओर कोई ध्यान नहीं दिया। आगे सर जदुनाथ सरकार ये लिखते हैं कि जब शुक्रवार को Aurangzeb अपने दुर्ग से और जुम्मा मस्जिद में या जामा मस्जिद में नमाज अदा करने के लिए जा रहा था, तो रास्ते में बहुत सारे हिंदू एकत्रित हो गए और प्रार्थना करने लगे कि इस जजिया कर को वापस लिया जाए। जब वहां से हिंदू नहीं हटे तो Aurangzeb के द्वारा यह आदेश दे दिया गया कि इनके ऊपर हाथी चलवा दिए जाए, हाथी से हूल दिया जाए, और वहां बहुत बड़ी संख्या में हिंदुओं पर हाथी चलवा दिए गए, हाथियों के तरह तले उनको कुचलवा दिया गया था। खैर, इस वीडियो में हमने जानने और समझने का प्रयास किया कि किस प्रकार से जैसे Aurangzeb से पहले के जो शासक थे उनमें एक धार्मिक उदारता थी कहीं ना कहीं Aurangzeb से अधिक। इसके विपरीत Aurangzeb ने अपने शासनकाल में बढ़ चढ़कर अपनी धार्मिक कट्टरता का परिचय दिया और शायद यही कारण था कि Aurangzeb की मृत्यु के तुरंत बाद से ही या Aurangzeb के शासनकाल के अंतिम समय से ही मुगल साम्राज्य का पतन होना आरंभ हो गया था। शायद हो सकता है कि अगर Aurangzeb की ये नीतियां इस प्रकार से नहीं रही होती, जिस प्रकार से मुगल शासक अकबर की नीति थी या जहांगीर की या शाहजहां की नीति थी, जिनमें उदारता देखने को मिलती है, अगर Aurangzeb के समय भी इस प्रकार की नीति रही होती तो मुगल साम्राज्य का पतन इतनी जल्दी ना हुआ होता, या हो सकता है बड़े लंबे समय तक चलता। चलिए बाकी कोई और नया विषय देखते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।